Welcome back to my YouTube channel paper hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आज का जो पेपर हुआ है class 12 की बात करूंगा। यहां बात करने वाले हैं हिंदी का पेपर हुआ था, समान हिंदी का आप देख रहे हो 100 नंबर का पेपर था, तीन घंटे पंद्रह मिनट में पेपर को सॉल्व करना था। पेपर कोड भी यहां आपको दे रखा है, ठीक है। अब यहां ध्यान से देखिएगा, मैं आपको पूरा पेपर दिखाऊंगा कि दो हजार जो हमने इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं 2022 में, याद रख लेना, इन क्वेश्चनों को रट के चले जाना, इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, Paper Hacker जो बताया है वही क्वेश्चन में आए, वही सब जो हमने इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए थे, ठीक है। अब मैं सारे क्वेश्चनों के आंसर भी यहाँ करा दूंगा और मैंने टिक भी लगा रखे हैं, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हो पहला क्वेश्चन जो आया था का खंड में, वो हमसे किस तरीके से पूछा गया, ध्यान से देख लो। इसमें सीधे निर्देशक दिए गए हैं कि जो इसमें इसको संपूर्ण प्रश्न पत्र मतलब पूरे पेपर को दो भागों में डिवाइड किया गया है, कि दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक का, नंबर दो खा, दो भागों में विभाजित किया गया है। अब यहाँ कह रहे हैं सभी प्रश्नों के आंसर देना एक क्या है, अनिवार्य है, आपको ये सारे क्वेश्चनों के आंसर देना है, ये बोला गया। अब यहाँ देखो पहले क्वेश्चन का आप पूरा सॉल्व कराऊंगा, एक एक क्वेश्चन का आंसर क्या रहना चाहिए, आपको क्या देना चाहिए। यदि आप ये क्वेश्चन लगा के आए, कितना नंबर आप लगा के आए, पूरा परख सकते हो। और हाँ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी सभी के लिए मैंने इंपोर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं 2022 में आने वाले। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, high school inter paper hacker को सब्सक्राइब कर लेना और वहीं से आप अच्छे तरीके से पढ़ के नंबर ला सकते हैं, ठीक है। पढ़ लो यार, बहुत जरूरी है आपको, या फिर प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं। यहां देख लीजिए, यहां कह रहा है साहित्य सहचर के लेखक कौन है। अब साहित्य सहचर के लेखक कौन है, तो वो थे बेटा, वो हजारी प्रसाद द्विवेदी थे। तो आप ऑप्शन नंबर बी को लगाना, आपका आंसर राइट होगा। आंसर क्या है बेटा, बी is right होगा, जिसने बी दिया है ना, परम सत्ता आंसर होगा बी वाला, ठीक है, बी वाला बिल्कुल राइट है। चलो उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें थोड़ा सा मैं जूमिंग करके दिखाता हूं साइड में। देखो ये जो क्वेश्चन दिया गया था नेक्स्ट का था खा वाला क्वेश्चन। देखो खा वाला जो क्वेश्चन था वो था बाल, देखो बालकृष्ण भट्ट द्वारा जो संपादित पत्रिका थी उस पत्रिका का नाम पूछा गया था। तो बालकृष्ण द्वारा जो पत्रिका लिखी गई थी, संपादित की गई थी, वो थी हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप थी। ऑप्शन नंबर जिसने डी लगाया है बिल्कुल राइट होगा बेटा, जिसने भी डी लगाया है ना बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। देखो गा वाला, गा वाला कह रहा है हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा था, तो बेटा परीक्षा गुरु था। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को दिया होगा ना बिल्कुल राइट है। और यहां देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सरदार पूर्ण सिंह किस युग के लेखक थे। ये क्वेश्चन कभी भी आपसे पूछा गया है। देखो हाल ही में आज का पेपर है ये, ठीक है, चौबीस अब मार्च का पेपर है, आप देख सकते हैं 12th वालों का, ठीक है, इंटर वालों का पेपर है, आप देख सकते हैं। इस क्वेश्चन का जो आज यूपी बोर्ड एनसीईआरटी बोर्ड से जो पेपर हुआ है, आज का जो लॉन्च हुआ है उसका जो पेपर हुआ है उसकी बात करने वाले हैं, ठीक है, दोपहर वाली शिफ्ट में। यहाँ देखो तीसरा जो सरदार पूर्ण सिंह थे वो द्विवेदी युग के बेटा राइटर थे, लेखक थे। ऑप्शन नंबर जिसने सी लगा के आया है उसका एक नंबर यहाँ पूरा क्लियर हो जाता है। चलो यहाँ देख लेते हैं, अब आपको ध्यान से देखना है।
देखो यहाँ बोला गया है अड़ा वाला, अड़ा वाला गया है निम्नलिखित में से जयशंकर प्रसाद की कृति कौन सी है? बेटा जयशंकर प्रसाद की कृति की बात करें तो बेटा वो थी देखो ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी इज राइट होगा, जिसने ऑप्शन नंबर ए को लाइक किया है, यह लगा के आया है, टिक लगा के आया है, बिल्कुल राइट होगा, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यदि बात की जाए दूसरे क्वेश्चन के का की, तो यहाँ बोला गया है छायावाद के की विशेषता क्या है? तो छायावाद की जो विशेषता थी वो बेटा सौंदर्य था और प्रेम करना था, ठीक है, ये मुख्य विशेषता थी। उसमें प्रेम सबसे ज्यादा बताया गया था, आपस में प्रेम करने के बारे में और सौंदर्य के बारे में सबसे ज्यादा बताया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ सी जिसने भी लगाया है बिल्कुल राइट है। यदि किसी को कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ भक्ति काल का है? देखो कौन सा ग्रंथ भक्ति काल का है ये हमसे पूछा गया था, तो यहाँ मैंने यहाँ क्लियर नहीं कर पाया हूँ कौन सा है भक्ति काल का है, लेकिन इसका आंसर मैं आपको बता दूंगा यदि आपने इस क्वेश्चन को क्लियर किया है। मैंने मतलब अब तक मुझे जो पता था मैं आपको क्लियर करा रहा हूँ, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर दे दूंगा, कोई इशू नहीं है। चलो अब इस क्वेश्चन को एक बार देखिए, इसमें देखो यदि बात की जाए, यहाँ देखो यहाँ बोला गया है गा वाला ऑप्शन, यहाँ बोला गया है प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन थे? तो प्रयोगवाद के जो प्रवर्तक थे उसकी बात की गई है, तो प्रयोगवाद के जो प्रवर्तक की बात की जाए वो अज्ञ जी थे। बेटा ऑप्शन नंबर जिसने भी लगाया है डी बिल्कुल राइट होगा, डी वाला जो उसने चौथा ऑप्शन लगाया है बिल्कुल राइट होगा, अज्ञ जी है, ठीक है। और देखो यहाँ बोला गया है अनामिका के रचनाकार, तो रचनाकार कौन थे? अनामिका किसके रचनाकार है ये पूछ सकते हैं, किसने किसने लिखी थी अनामिका? तो अनामिका बेटा ये निराला द्वारा लिखी गई थी, निराला जी द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करना है, जो भी बी को बिल्कुल राइट लगा के आए बिल्कुल सही होगा आंसर। और यहाँ देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है अड़ा वाला, यहाँ कह रहा है रीति काल का अन्य नाम क्या है? रीति काल को अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो वो जाना जाता था बेटा श्रृंगार काल के नाम से, तो ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया होगा। तो ये आपका यहाँ क्लियर हो जाता है, समझ गए ना, अब कोई दिक्कत नहीं है आपको। चलो यहाँ आपका सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए। चलो अब यहाँ चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान से देखिएगा। यहाँ देखो तीसरा क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है और तीसरा क्वेश्चन हमसे बोला कि दिए गए जो गद्यांश है उसमें आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पांच और दो मतलब कि पांच इंटू दो मतलब कि दस नंबर का ये पूरा क्वेश्चन बन जाता है। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन में देखो यहां से लेकर ये गद्यांश दिया गया है और इसके जो आंसर क्वेश्चन दे रखे हैं, तो यहाँ बोला गया है राष्ट्र की वृद्धि कैसे संभव है। तो बेटा जो राष्ट्र है उसकी वृद्धि यदि बात की जाए तो कैसे संभव है, तो यहाँ बोला गया है राष्ट्र को देखो यहाँ कह रहा है तोशरा अंग जंग संस्कृति है मनुष्य के युग, ठीक है, इनके बारे में यहाँ बोला गया है। और यहाँ उसके जीवन के आ, कह सकते हैं जो स्वावस प्रशासन के बारे में बोला गया। तो आप इसको यहाँ से छांट कर ही क्वेश्चन लिखना था। बाकी यहाँ देखो यदि दूसरे क्वेश्चन की बात की जाए संस्कृति जन के मस्तिष्क किस प्रकार का है, तो यहाँ बोला गया है देखो संस्कृति जन कैसा है, तो आप कह सकते हैं कल्पना, कल्पना कंद मंत्र है, तो आप कल्पना कह सकते हैं, कल्पना वाला यहाँ से लेकर आप यहाँ तक लिख सकते हैं का मस्तक है, ठीक है। तो संस्कृति कह सकते हैं जन का मस्तक है, तो यहाँ कह सकते हैं तो कल्पना वाला कह सकते हैं, कल्पना जो कवंद मंत्र का मंत्र है, तो आप ये लिख सकते हैं यहां से लेकर जो यहां से यहां से लेकर इतना आप कर दीजिए, यहां इसका आंसर बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। इस वाले का ऑप्शन कल्पना कवंद मात्र कह सकते हैं, कल्पना कवंद बिल्कुल राइट होगा। किस प्रकार का है मस्तक, तो आपको कल्पना कवंद्र है, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो आंसर बोला गया है जन, कह रहा है जन की संस्कृति से आप क्या समझते हैं, तो जन की संस्कृति की बात की हुई है। अब यहाँ देखो जन की संस्कृति का मतलब क्या है, अब जन की संस्कृति आप देख लीजिए, यहाँ आपको इसमें छांटना है कि जन की संस्कृति का मतलब क्या होता है, आप क्या समझते हैं, मतलब जन की संस्कृति संस्कृति की परिभाषा आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ कह रहे हैं संस्कृति ही जन का मस्तक है, यहाँ बोला गया संस्कृति के विकास को संदर्भ में यहाँ बोला गया, और बाकी कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। और बाकी हम देखते हैं देखो नीचे और दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, मतलब इसमें ही आपको छांट के सारे का सारा लिखना होता है। तो यहाँ बोला गया है विकास, और देखो इसका अर्थ बोला गया है विकास का अर्थ क्या होता है, दिए गए गद्यांश को शीर्षक और लेखक के बारे में, इसका मतलब शीर्षक कौन है, मतलब ये कहाँ से लिया गया है, इसके लेखक कौन है, ये सब आपको यहाँ लिखना होता है, ठीक है। उसके बाद में यदि आपको ये क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है, इन क्वेश्चनों का आंसर पता नहीं है, दो दो नंबर के प्रत्येक क्वेश्चन है, दो दो नंबर के आंसर देने थे, मतलब कि पांच इंटू दो, मतलब कि आपको दस नंबर के पूरे बन जाता है। यदि आपको ये याद नहीं है तो आपके इसके अथवा वाला क्वेश्चन कर सकते हैं, मतलब कि इसके अथवा में जो दे रखा है आप देख लीजिए, इसके अथवा में ये क्वेश्चन दे रखा है, यहाँ से देखिए ध्यान से देख लेते हैं एक बार। देखो यहाँ से दे रखा है भाषा साधारण इकाई शब्द है, इसके बारे में यहाँ से लेकर यहाँ तक संदर्भ दे रखा है। इसमें भी आपके पांच क्वेश्चन दे रखे हैं, पांच इंटू दो, दो दो नंबर का एक क्वेश्चन है, आपको उसको लिखना था। इसमें भी आपको इसके देखो बोला गया है अभाव में भाषा का अस्तित्व ही द्रोह है, तो आप उसके बारे में बोलना था, और नए शब्दों के गठन कैसे होता है ये शब्द बोलना था, ठीक है। और विदेशी भाषाओं के कह सकते हैं शब्द लेकर हम नए शब्दों को इस्तेमाल करते हैं, वो किस तरीके से करते हैं, वो ये सारे क्वेश्चन यहाँ से छांटने थे हम लोगों को, ठीक है। और बाकी मतलब इसमें से ही हम सबको छांटना होता है, ठीक है। तो यहाँ जो हमारा पूरा जो गद्दा कह सकते हैं गद्यांश दे रखा है, इसमें से आपको देखना है, ठीक है। अब यहाँ हम नीचे देखते हैं, ये है हमारा पद्यांश। अब नीचे जो पांच चौथा क्वेश्चन आता है, इसमें हमें पद्यांश दे रखा है, इसमें भी आपके पांच क्वेश्चन पूछे गए और आपके दो दो नंबर के हैं। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक के ये सारे इसमें पद्यांश है, इसमें आपको इसमें भी आपको आंसर देना था, तो आप करके आए होंगे, बना बना करके आए होंगे, इसमें से छांट छांट के करके आए होंगे, जो भी करके आए मुझे बताएं, आप बिल्कुल करके आएंगे। यदि वो आपको नहीं आता है तो आप इसके शीर्ष और कवि के बारे में पता नहीं है कौन सी कहानी लिखा है, तो आप इसके अथवा वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं। अथवा वाला देखो बोला गया है सावधान और मनुष्य के बारे में, इनके विज्ञान कह सकते हैं तलवार है, तो उसके बारे में यहाँ कहाँ से लिया गया है, ये आप जब पढ़ते थे हिंदी के बारे में तो वहां से भी यहाँ पांच क्वेश्चन दे रखे हैं, दो दो नंबर का एक क्वेश्चन है। तो कवि ने किस कह सकते हैं किसे फेंक देने के लिए कहा है, तो आप कह सकते हैं किसको फेंकने के लिए कहा था। तो यहाँ कह रहा है, देखो कह रहा है कीटों के तुझे कुछ भी नहीं पहचाना, ये शिशु अभी अज्ञान है, तो ये चीज़ है, तो कीटों को फेंकने के लिए कहा गया। तो वो सब कुछ यहाँ आपको जब आप इस पर अब तक पढ़े होंगे हिंदी के बारे में तो पूरी जानकारी होगी आपको, भाई ये चीज़ देखना होता है, ठीक है।
चलो आपने इतना किया, लेकिन बस आपको ये देखना है जो भी आप करके आए होंगे बढ़िया है, लेकिन मैं आपको बस इतना बता रहा हूँ कि कौन से ऑब्जेक्टिव का कौन सा क्वेश्चन है, वैसे इसका तरीका आपको बता देता हूँ करने का क्या है। अब देखो यहाँ देखिए, उसके बाद में दसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है। अब हमारा ये देखो कितने क्वेश्चन हो चुके हैं, अब यहाँ देख लीजिए ध्यान से, छठा पेज है, एक मिनट, हमारा सातवां पेज है, अब आठवें पेज की ओर चलेंगे। आठवां पेज बेटा नीचे होगा, लगभग एक गड़बड़ लग गया है, चौदहवां पेज और आठवां पेज तो पता नहीं कहाँ गया, शायद ऊपर नीचे हो गया है। देखो सात, छठा, सातवां, पांचवा, छठा और पहला, दूसरा, मतलब आठवां पेज कहाँ गया, मतलब समझ में नहीं आ रहा। एक जस्ट मोमेंट रुकेंगे बस, ठीक है, देख लीजिए। हम्म, सातवां, आठवां, पांचवा, छठा, एक पेज यहाँ मिस्टेक वाई गलत हो गया है, जो भी है फिलहाल चलो कोई नहीं है, फिलहाल मैं इन क्वेश्चनों को यहाँ क्लियर कराता हूँ, देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ दसवें क्वेश्चन को देख लिया। दसवां क्वेश्चन यहाँ बोला गया संधि विच्छेद के बारे में। अब संधि विच्छेद कौन कौन सा आपको करना है, अब देखो यहाँ बोला गया है तथेति, तथेति का संधि विच्छेद आपको बताना है, तो तथा प्लस इति होता है, याद रखना तथा प्लस इति होता है तथेति, ठीक है। इसको आपको लगा देना है ऑप्शन नंबर जो बात करेंगे बी को बिल्कुल राइट होगा। यदि वही बात की जाए, देखो मधवरी कह सकते हैं जो मधवरिया की बात करें, इसका संधि विच्छेद क्या होगा, तो मधु प्लस हो जाएगा, ये देखो मधुवरी का मतलब हो जाएगा मधु प्लस अरी, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे आप, ठीक है, जिसने भी सी लगा के आया बिल्कुल राइट होगा। वही बात करें हरिस्ते, हरिस सेते की बात करें, हरिसते की आपका संधि विच्छेद क्या होगा, तो हरीश प्लस सेते हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जिसने डी लगा के आया है बिल्कुल राइट होगा। ये संधि विच्छेद हमसे पूछा गया था। यदि मैं वही बात करूं इसके अगले वाले क्वेश्चन की, आप देख सकते हैं इसके खा वाला जो क्वेश्चन दे रखा है वो दिया गया है आपको, इसमें हमें विभक्ति और वचन को पहचान करना है, तो आपको विभक्ति और वचन की पहचान करनी है, ये कौन सी विभक्ति से लिया गया है। जैसे कि देखो यह राजनम में लिया गया है, तो ये कौन सी विभक्ति कौन सा वचन है वो आपको बताना है, बहुवचन है, पहला वचन है, वो आप आपने ये सारे कुछ पढ़े होंगे, संस्कृत के बारे में इतनी मुझे नॉलेज नहीं है, मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर ये होगा, तो मैंने चेक नहीं किया, आप इन दोनों को आपको खुद देखना पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ की बात की जाए, निम्नलिखित यहाँ बोला है शब्द युग्म का सही आपको चयन करना है, तो आप देख सकते हो ये अंश लिखा हुआ है इस तरीके से, ठीक है, आधा शा, ये क्या है अंक बिंदी और छोटा सा है, और यहाँ दे रखा है बड़ा छोटा आ और बड़ा शा, देख सकते हो ये अंश, ये अंश माने होता है हिस्सा, ये हमारा किसी चीज का हिस्सा, ये अंश कहलाता है। इस अंश का अर्थ होता है कंधा, तो ऑप्शन नंबर जिसने भी सी लगा के आया है बिल्कुल राइट होगा, एक नंबर आपका यहाँ क्लियर हो जाता है, ठीक है। चलो उसके बाद में मैं यदि बात करूं, देखो यदि बात करूं यहाँ देखो दूसरा क्वेश्चन है बात बात, एक इस तरीके से लिखा हुआ है, ये है एक बात और एक लिखा होता है बात, ये ये इसमें फटा हुआ बा है, इसमें बिना फटा हुआ है, तो इसका जो बात का मतलब होता है वो होता है बातें करना, और ये जो बात है बिना फटा बा है इसका मतलब होता है हवा, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर ए जिसने भी लगाया है बिल्कुल राइट होगा। चलो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, खा की ओर चलते हैं, और खा कह रहा है कि शब्दों के एक शब्द के दो अर्थ बताना है, तो मतलब अर्थ लिखना है, मतलब कोई अर्थ लिखना है। जैसे कि बात की जाए पतंग, पतंगों को क्या क्या कहते हैं, नांगों को क्या क्या कहते हैं, बर को क्या क्या कहते हैं, तो आपको पता है। मैं आपको यहाँ एक शब्द की पूछ रहा है तो आप नांग को बेटा सर्प कहते हैं, सर्प कहते हैं ना, सर्प मतलब सांप आ गया, सर्प आ गया, और सांप भी बोलते हैं इसको, बस इतना लिख देते हैं। सांप को अही भी बोला जाता है, अही, अही बोला जाता है ना, पूछा जाए नांग को अही बोला जाता है, और इसको विषधर भी बोलते हैं बेटा, विषधर के नाम से भी जाना जाता है, समझ गए। अब उसके बाद में बर, बर माने क्या होता है, दूल्हा कहते हैं, दूल्हा, दूल्हा बोलते हैं, बर को दूल्हा कहते हैं। श्रेष्ठ भी बोला जाता है, श्रेष्ठ है, और उसके पति भी बोलते हैं, पति है, पति को क्या बोलते हैं यार, भतार भी बोलते हैं, भतार, भतार जानते हो, भतार भोजपुरी भाषा में बोलते हैं बर को, दूल्हा, श्रेष्ठ, पति, है ना, परमेश्वर जो होते हैं उनको बोला जाता है। तो ये इन दोनों के बारे में एक का लिखना था, आप नाम के ऊपर लिख सकते थे। पतंगों को क्या बोलते हैं, पतंगों को क्या बोल सकते हैं, पतंग जो उड़ती हैं, हम पतंग जो उड़ाते हैं उसको क्या क्या बोलते हैं, उनको दो भाषा में लिखना था, कोई भी जो आपको याद हो, ठीक है, मुझे तो उतना याद नहीं आ रहा क्या है, चलो उसके बाद में जो याद था मुझे बता दिया, दो में से आपको एक ही करना था, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ देखो क्या बोला, निम्नलिखित, यहाँ बोला गया है एक सही शब्द का चयन करते हुए आपको बताना सही शब्द कौन सा होगा इसमें। देखो यहाँ बोला गया पहले जिसका कोई शत्रु पैदा ना हुआ हो उसे आजाद शत्रु कहते हैं। बेटा आजाद है वो जिसका शत्रु पैदा ही ना हुआ हो। जो बहुत कुछ जानता हो, देखो जो बहुत कुछ जानता हो उसे कहते हैं, क्या बोलते हैं, उसे बहुज्ञ कहते हैं। उसे जो बहुत कुछ जानता है उसे बहुज्ञ कहते हैं, और जो सब कुछ जानता है उसे कुछ छुपा ही नहीं है वो सर्वज्ञ कहते हैं। तो यहाँ ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, आज पहला वाला ऑप्शन राइट होगा, ठीक है। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, ध्यान से देखेंगे। ये जो बोला गया है देखो, उसके बाद में ये जो घा दे रखा है इसमें क्या निम्नलिखित में से दो वाक्यों का, दो वाक्यों का शुद्ध करना है, किसी दो वाक्यों को शुद्ध कर दो। जैसे कि मैं भोजन कर लिया हूं, मैंने भोजन, ऐसे लिखोगे आप, इसका आंसर जो होगा मैंने भोजन कर लिया है, भोजन, भोजन कर लिया है, ठीक है, यहां लिखोगे भोजन कर लिया है, आप इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है, मैंने भोजन कर लिया है, ये शुद्ध हो जाएगा इसका, मैंने भोजन कर लिया, इसका हो जाएगा मैंने भोजन कर लिया। अभी देखो क्या मेरे तौलिया सूख गया, इसको छोड़ दीजिए। इसको देखो मैं कलम के साथ लिखता हूं, नहीं मैं कलम से लिखता हूं, मैं कलम से लिखता हूं, साथ नहीं लिखता हूं कलम के, मैं कलम से लिखता हूं। मेरा देखो मेरा बड़ा भाई आ रहा है, इसका क्या हो जाएगा, मेरे बड़े भाई आ रहे हैं, बड़े भाई आ रहे हैं, मेरे बड़े भाई आ रहे हैं, इस तरीके से हम लिखेंगे। आपको दो करना था, मैंने तीन बता दिया, आप जो चाहे वो कर सकते हो, आप जो का तरीके से करके आए हो सही है गलत है वो आप देख सकते हो। अब देखो यहाँ को ध्यान से देखो, ये वाला जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ना, ये वाला, देखो जो ये वाला क्वेश्चन देख रहे हैं, ये वाला मैं यहाँ दिखाता हूँ तुम्हें, ध्यान से देख लेना मेरी बात, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ये देखो ये वाला, ये कह रहा है रौद्र रस और भयानक रस का स्थायी भाव के साथ उदाहरण देना है। देखो रौद्र का मतलब होता है क्रोध करना, जहां क्रोध उत्पन्न हो, ठीक है, आंखों में अंगार आ जाए, ऐसा कुछ वाक्य आपको बताना है। भयानक रस जिसमें भय उत्पन्न हो जाए, स्थायी भाव क्या हो जाएगा, भय, और इसका क्रोध का क्या हो जाएगा, क्रोध, रौद्र का क्या हो जाएगा, क्रोध हो जाएगा, क्रोध स्थायी भाव हो जाएगा। अब लिख दोगे क्रोध स्थायी भाव हो जाएगा, उदाहरण कोई आप दे दो जो भी दिल लगे, मतलब कि क्रोध वाला। और भयानक का भय हो जाएगा स्थायी भाव, और उसको भय जहां लगे, डर लगने लगे, भाई कुछ ऐसी चीज देख ली और हमें डर लगने लगा, भूत को देखकर डर लगने लगा, भूत वाला, इसमें उदाहरण मत दे देना कहीं, समझ रहे हो ना वो चीज। यहाँ देखो संदेह अलंकार और रूपक अलंकार, इसमें आपको किसी एक का लक्षण बताना है। देखो रूपक अलंकार में क्या होता है, कह सकते हैं मैं तो चांद खिलौना ले हूं, ऐसे एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, उदाहरण क्या हो जाएगा रूपक अलंकार का, मैं तो चांद खिलौना ले हूं, चांद खिलौना का, चांद खिलौना मतलब कि चांद पर आरोप, मतलब चांद जैसा खिलौना नहीं, चांद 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 सा खिलौना ले हूं, तो ऐसा होता है ना। तो मतलब आज जहां आरोप लगाया जाता है, उपमे में उपमान का आरोप लगाया जाता है, वहां रूपक अलंकार होता है, ठीक है, वहां क्या होता है, रूपक अलंकार होता है। तो वही रूपक अलंकार के बारे में बताया गया है, तो लक्षण आप इस तरीके से लिख दें। संदेह, जहां संदेह हो मतलब शायद ऐसा होने वाला है, कुछ संदेह होता है ना, संदेह, संदेह होता है, वहां संदेह अलंकार होता है। लेकिन रूपक में जहां एक, जैसे कह सकते हैं उपमा उपमान का भेद रहित आरोप होता है, वहां रूपक अलंकार होता है। जैसे मैं तो राम कह सकते हैं राम सीता से सुंदर है, तो ऐसा कुछ वर्ड बोल देंगे। तो आप एग्जाम्पल तो आप खुद ही लिख सकते हो, आपने जो याद किए होंगे। अब जो भी आप लिख के आए हो तो हो गया पेपर, लेकिन मैं आपको बस थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ ताकि आप समझ सकें। यहाँ देखो चौपाई छंद और कुंडली छंद का लक्षण बताना है और उदाहरण देना है। चौपाई का मतलब क्या होता है, चौपाई चार पे दो पाई, मतलब जहां प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, वो चौपाई छंद कहलाता है। तो जहां चौपाई हो वहां लगा सकते हो। कुंडली में क्या होता है बेटा, कुंडली में पहले दोहा होता है, प्लस क्या होता है उसके बाद रोला होता है। तो दोहा की दो, दोहा की दो लाइनें होती हैं, रोला की चार लाइनें होती हैं। दोहा को कैसे याद करोगे इसको कुंडली में, आर डी आर से याद करो। डी आर क्या होता है, डी आर मतलब होता है दोहा और रोला, डी से होता है दोहा और आर से होता है रोला, तो डी आर आर ओ। और छपिया होता उल्लाला होता तो, तो हो जाता आर ओ। तो इस तरीके से डी आर आर ओ, इस तरीके से याद करते हैं हम लोग। तो इसमें दोहा की दो लाइनें होती हैं कुंडली में और रोला की होती है चार लाइनें, ठीक है, समझ रहे हैं। और दोहा में क्या होता है, दोहा में क्या होता है, दोहा में पहला, और तीसरा तेरह तेरह मात्राएं, दूसरा और चौथा ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। तो इस तरीके से कुंडली की पहचान की जाती है। उनका उदाहरण आप खुद दे सकते हो, कोई रामचरितमानस वाला कोई एग्जाम्पल उठा लेना यदि आप बिल्कुल याद होगा। और तेरहवां क्वेश्चन हमसे बोला गया था, ये बोला गया किसी दैनिक पत्र के संवर्तक जो संपादक थे दैनिक पत्र के, ठीक है, उनका नाम एक पत्र लिखना है। और वो किस लिए लिखोगे आप? कोई दैनिक पत्र मान लो कोई एक समाचार पत्र वाला है, दैनिक संपादक वाला, उसको एक पत्र लिखना है। किसके ऊपर लिखना है? कि जिसमें शहर में फैली संक्रमण बीमारी के प्रति नगर स्वास्थ्य और अधिकारी का अध्ययन और आकर्षित किया जाए। मतलब उन्होंने कहा गया कि एक कोई न्यूज़पेपर वाला है तो उसके लिए आप एक पत्र लिखेंगे। कैसे लिखोगे कि शहर में फैल रही है बीमारी, किसके? संक्रमण के कारण। जैसे कि क्या होता है, आपने देखा होगा कि संक्रमण क्या है, अभी जो कोविड नाइन्टीन फैला था, जिसे कहते हैं कोविड नाइन्टीन बोला था ना, ठीक है, कोरोना जैसे बोलते हैं, तो कोरोना के ऊपर जैसे फैल रहा है, तो आप उसके लिए किसको, एक न्यूज़पेपर को एक पत्र लिख रहे हैं कि भाई कुछ ऐसा करो हमारे यहाँ कि जो स्वस्थ अधिकारी है उसको ध्यान में रखकर आकर्षित किया जाए, ठीक है। और स्वस्थ अधिकारी को क्या हो कि भैया उन्हें मतलब कि ये बात पता हो चल जाए कि ये इस गांव में ज्यादा फैल रहा है तो आप उसको देखभाल करें, ठीक है। ये चीज है, थोड़ा सा आपको वहां एक पत्र लिखना था, एक पत्र लिखने के लिए पूछा गया। ये था आज का पेपर जो आपका 12th का हुआ है। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करें। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। बाकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी की मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रखे हैं 2022 में आने वाले, वो वीडियो देख लेना पेपर देने से पहले, ताकि आपको कुछ और ना जाए, कोई दिक्कत ना हो, आप अच्छे नंबर से पास हो, ठीक है। <clears throat> तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।